तो hello guys, welcome to Career Mentors. और आज हम स्टार्ट करेंगे क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री का चैप्टर नंबर टू का टॉपिक, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज का जो टॉपिक चल रहा था अपना सॉल्यूशंस का, वो था क्या, relative lowering in vapour pressure. पहले हम कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कर रहे थे relative lowering in vapour pressure, और हमने लास्ट क्लास में क्या देखा था, हमने उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स देखे थे। आई होप आपको समझ में आए होंगे। अगर आपको बच्चों न्यूमेरिकल समझ में नहीं आए तो कोई टेंशन नहीं लेनी, आप मुझसे व्हाट्सएप पे पूछ सकते हैं, ठीक है, और मेरे से पूछ सकते हैं कि कैसे आपको आगे न्यूमेरिकल्स करने हैं, ठीक है बच्चों। तो अब आपके पास आएगा बच्चों क्या, आज मैं आपके सामने जो डिस्कस करूँगा कुछ और एक दो न्यूमेरिकल्स और फिर सेकंड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पे हम जंप करेंगे, ठीक है। हो सका तो अगर टाइम हमें परमिट करा तो, या फिर कोशिश करेंगे आज भी न्यूमेरिकल्स ही करते हैं किसके, colligative sorry relative lowering in vapour pressure के। आपके लिए इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपके लिए एक लिंक डालूँगा, वहाँ से आप चैप्टर नंबर टू सॉल्यूशन के नोट्स डाउनलोड कर लेना। वहाँ से बच्चों चैप्टर नंबर टू सॉल्यूशन के नोट्स डाउनलोड कर लेना। मैं वापस से आपको कह रहा हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे मैं आपके लिए चैप्टर नंबर टू सॉल्यूशन के नोट्स डालूँगा, ठीक है। वहाँ से वो डाउनलोड कर लेना और वहाँ से आप अपने नोट्स भी बना सकते हैं और वहाँ से आप पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला हम एक न्यूमेरिकल करते हैं वापस से। फॉर्मूला याद रखो, वापस से बताता हूँ। फॉर्मूला था P naught A minus P S upon P naught A is equals to X B. A होता है सॉल्वेंट, बी होता है सॉल्यूट, एस होता है सॉल्यूशन। ये हमने डिस्कस कर लिया था पिछले क्लासेस में और आपने न्यूमेरिकल्स भी कर लिए थे, ठीक है। तीन नंबर का न्यूमेरिकल पक्का आएगा एग्जाम में। क्वेश्चन लिखो बेटा अगला, और क्वेश्चन क्या है ध्यान से सुनो, शायद से एनसीईआरटी का ही क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन और कर लेते हैं, एनसीईआरटी का ही है वैसे तो, देख लेना कौन सा क्वेश्चन है, मेरे को पता नहीं है। क्वेश्चन है, uh, two zero point two percentage aqueous solution of a non-volatile solute, aqueous solution of a non-volatile solute exerts a vapor pressure of, exerts a vapor pressure of 1.004 bar, 1.004 bar at 100 degree Celsius. What is the molecular mass of the solute? What is the molecular mass of the solute? Given that, given that vapor pressure of pure water is 1.013 bar. Vapor pressure of pure water is 1.013 bar.
1.013 बार। यहाँ तक बात क्लियर है बच्चों? चलो आगे, अब हम चलते हैं आगे। 0.2 दे रखा है, ठीक है बच्चों। अब हम चलते हैं आगे। क्वेश्चन को ध्यान से एक बार पढ़ लो। अगर आप लाइव क्लास नहीं देख रहे हो तो पॉज करके क्वेश्चन को पहले लिख लो, फिर क्योंकि मैं इसको मिटाने वाला हूँ। लाइव क्लास देख रहे हो तो डायरेक्ट मैं फिर गिवन पार्ट लिखूंगा, ठीक है बच्चों। यहाँ तक बात क्लियर है। तो क्वेश्चन एक बार मैं पढ़ के बताता हूँ आपको। 0.2 परसेंटेज एक्वस सॉल्यूशन, मतलब एक एक्वस सॉल्यूशन है, उसमें सॉल्यूट कितना है, 0.2 परसेंटेज है। Of a non volatile solute exerts a vapour pressure of 1.004 bar, 1.004 bar. अब इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, ये 1.004 बार क्या दे रखा है, ये दे रखा है आपको vapour pressure of solution. Please समझने की कोशिश करना, पीएस दे रखा है, ये 1.004 बार पीएस दे रखा है, क्योंकि इससे पहले की जो भी रामायण दे रखी है वो सॉल्यूशन के बारे में दे रखी है। देखो 0.2 एक्वस सॉल्यूशन, ये सब कुछ और ये इतना है। इंपॉर्टेंट बात याद रखना, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट दे दिया, इसका मतलब सॉल्यूट तो उड़ ही नहीं सकता, मतलब केस नंबर 2 है जिसका फॉर्मूला क्या था, P naught A minus P S upon P naught A is equals to X B. यहां तक मेरी बात क्लियर है? आपको साथ में आपको निकालना है molecular mass of the solute, you have to calculate molecular mass of the solute, molecular mass of the solute निकालना है। Given that vapour pressure of pure solvent is 1.013 bar. अब vapour pressure of pure solvent मतलब वाटर, तो प्योर सॉल्वेंट का Vapour Pressure मतलब क्या होगा, पी नॉट ए कितना है, 1.013 बार। क्या यहां तक मेरी बात क्लियर है आपको? यहां तक बात क्लियर है? और आपको क्या दरकार है, 0.2 परसेंटेज एक्वस सॉल्यूशन। 0.2 परसेंटेज aqueous solution का मतलब क्या है मेरे को बताओ फटाफट, ठीक है। इसके ब्रैकेट में अगर कुछ नहीं दे रखा तो इसको मास बाय मास ले लो, वेट बाय वेट ले लो, depending upon your needs, weight by weight दे रखा है। इसका मतलब क्या है बच्चों बताओ फटाफट। इसका मतलब बहुत बार बता चुका हूं, इसका मतलब है 0.2 gram of solute is dissolved in 100 gram of solution. ध्यान रखना यहाँ पे कभी भी सॉल्वेंट नहीं आता है, सॉल्यूशन आता है। क्या मेरी बात यहां तक क्लियर है आपको? क्या क्वेश्चन मैं मिटा दूं बच्चों? अब इतना आपको गिवन पार्ट दे रखा है, मॉलिक्यूलर मास आपको निकालना है, बाकी सब रामायण आपको मैं समझा ही चुका हूं क्या है। तो अब आप आगे का पार्ट करने का प्रयास करो। सॉरी ये मिट गया, एक बार देखते हैं। पीएस कितना दे रखा है आपको? पीएस दे रखा है आपको 1.004 बार। अब प्यारे बच्चों देखो फटाफट बोर्ड पे, अब 0.2 gram of solute is dissolve in 100 gram of solution. इससे क्या पता चलता है? इससे मुझे देखो एक बात पता चलती है कि मास ऑफ सॉल्यूट कितना है, 0.2 ग्राम। इससे मेरे को पहली बात क्या पता चलती है, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है, 0.2 ग्राम, और मास ऑफ सॉल्यूशन कितना है, 100 ग्राम।
बताओ मास ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा? मास ऑफ सॉल्यूट है point two, mass of solution है point hundred, sorry one hundred, तो mass of solvent W A कितना होगा? वो होगा hundred minus hundred minus zero point two, तो कितना होगा बच्चों? 99.8 ग्राम। तो मास ऑफ सॉल्वेंट कितना है बच्चों? 99.8 ग्राम। और मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा? वाटर का मॉलिक्यूलर मास कितना होता है? एम ए, इसको मैं एम बी लिख देता हूं बच्चों। मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्यूट निकालना है आपको। मॉलिक्यूलर मास ऑफ सॉल्वेंट कितना होगा? वाटर का कितना होता है? 18 ग्राम पर मोल, 18 होता है, याद करो 18 ग्राम पर मोल। तो ये तो बच्चों आपके जो स्क्रीन पर आपको दिख रहा है ये सब आपका गिवन पार्ट हो गया। ऐसे ही क्वेश्चन को आपको अटेम्प्ट करना है, तभी आपकी गलती की संभावनाएं कम से कम होगी। अब फॉर्मूला क्या होता है याद करो, फॉर्मूला होता है P naught A minus P S upon P naught A is equals to X B. Clear है? एक्स बी को मैं क्या लिख सकता हूं बच्चों, याद रखो N B upon N A plus N B. और मैंने कल आपको एक ट्रिक समझाई थी कि N A plus N B को हम डायरेक्टली क्या लिख देंगे बच्चों, N A plus N B को हम क्या लिख लेंगे, डायरेक्टली क्या लिख देंगे, एन ए लिख देंगे, क्योंकि एन बी बहुत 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 छोटा रहेगा, तो N A plus N B is equal to N A. क्या मेरी बात यहां तक क्लियर है? कल की क्लास अगर आपने शिद्दत से देखी है तो आपको ये सब चीजें समझ में आ रही होगी। चले बच्चों आगे, तो अब आगे देखते हैं। तो पी not a कितना है आपके पास, P naught A, P naught A आपके पास 1.013, पी एस कितना है बच्चों आपके पास, पी एस है आपके पास 1.004 upon P naught A, P naught A कितना है 1.013, multiply by number of moles of solute. अब number of moles of solute कितना होगा, mass in gram upon molar mass. तो मास इन ग्राम कितना दे रखा है सॉल्यूट का, 0.2 upon molar mass, molar mass कितना होगा M B. Similar number of moles of solvent क्या होगा, mass in gram of solvent divided by molar mass of solvent. तो सॉल्वेंट का मास इन ग्राम कितना दे रखा है, डब्ल्यू ए कितना दे रखा है 99.8 और अपॉन मोलर मास 18। क्या इस 18 को मैं पलटी मार के ऊपर लिख दूं क्या बच्चों? ये मैंने लिख दिया 18 यहां पे। क्या मेरी बात क्लियर है? देखो मैं वीडियो क्लास में बार बार समझाता इसलिए नहीं हूं कि अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आया तो आप पीछे करके वापस समझ लें, या आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज कर दें। क्लास में होते आप लोग तो मैं आपकी कॉपी में झांक झांक के आपके पास आके आपके नजरों में देख के समझ जाता हूं कि वापस बोल रहा हूं कि क्या आपको आ रहा है और क्या नहीं आ रहा है। ये मैं बहुत बार कह चुका हूं ये बातें। तो अगर आपको लगता है कि मैं ये डिवाइड विवाइड जल्दी समझा देता हूं, देखो हर टाइप के बच्चे हैं, अगर मैं बार बार इनको समझाने बैठूंगा तो देखो प्रॉब्लम क्या होगी, कुछ टाइप के जो बच्चे हैं वो थोड़ा सा परेशान हो जाएंगे। तो जिनको समझ में नहीं आया एक बार पीछे देखे, बहुत आसान है, डिवाइड मल्टीप्लाई तो हो रहा है और हो क्या रहा है। ठीक है बच्चों, अब बस सॉल्व करना है इसको। अब इन दोनों को सॉल्व कर दो, इनको सॉल्व कर दो, कर देता हूँ, चलो मैं ही सॉल्व कर देता हूँ। आप लोग तो देखो प्यारे हो, आप लोग तो कुछ करते ही नहीं हो। ये आ गया 0.009, upon one point zero one three. एक काम करेंगे बच्चों, इसके तीन डेसिमल प्लेस और इसके तीन डेसिमल प्लेस हटवा देते हैं फटाफट, तो ये क्या हो जाएगा nine upon one zero one three is equals to, ये कितना हो जाएगा एटीन टू थर्टी सिक्स, तो three point six upon M B ninety nine point eight. अब एम बी को उधर ले जाओ, इसको उधर ले जाओ, इसको उधर ले जाओ, तो एम बी यहाँ पहुंच गया three point six multiply by one zero one three upon nine multiply by ninety nine point eight. ठीक है, डेसिमल हटा दूं, इधर कर दूं थर्टी सिक्स, इधर कर दूं नाइन नाइनटी एट, तो ये कितना हो जाएगा बच्चों जीरो पॉइंट फोर हो जाएगा। अब कर लो इसको, सॉल्व कर लो तो हो ही जाएगा। तो मॉलिक्यूलर मास ऑफ बी कितना आ जाएगा, सॉल्यूट कितना आ जाएगा, इसको आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये आ जाएगा आपके पास four point zero one four के आसपास, जीरो सिक्स फोर के आसपास। ये आपके पास आंसर आ गया है। क्या मेरी बात यहाँ तक आपको समझ में आई? क्या ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया? क्या हुआ इसमें? जीरो पॉइंट टू वाला था ना, ठीक है। तो देखो ऐसे भी क्वेश्चंस आएंगे, ऐसे भी आपको क्वेश्चंस करने हैं। बहुत आसान सवाल था, बस आपको गिवन पार्ट लिखते हुए थोड़ी, थोड़ा सा सावधानी बरतनी है, आंसर आपका हमेशा सही आएगा, टेंशन मत लो, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। क्वेश्चन क्या है एक बार देख लेते हैं फटाफट। ध्यान रखना क्वेश्चन में टेम्परेचर ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले नहीं करता है, वो सिर्फ आपको ऐसे गुमराह करने के लिए क्वेश्चन में दिया जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन देखो पढ़ो बच्चों, at 25 degree Celsius the saturated vapour pressure of water is 3.165 kilo pascal. Find the saturated vapour pressure of 5% aqueous solution of urea at the same temperature. ठीक है, एक बात ध्यान रखना बच्चों, वो बात यह है कि आपको यहाँ पे सैचुरेटेड वर्ड से कंफ्यूज नहीं होना है, काम बाकी सब वही है, सैचुरेटेड से बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं, पहले हम गिवन पार्ट लिखते हैं बच्चों फटाफट। गिवन पार्ट, तो गिवन पार्ट में हम क्या लिखेंगे, saturated vapour pressure of water is this. तो सैचुरेटेड ना अकेला एक तरह से, तो वाटर का Vapour Pressure दे रखा है आपको, तो आपको दे रखा है P naught A is equals to 3.165 kilo pascal. 3.165 kilo pascal दे रखा है आपको क्या बच्चों, पी not a, ठीक है।
तो बच्चों पी not a दे रखा है आपका कितना, 3.165 किलो पास्कल। क्लियर है बच्चों? अब आपको और क्या दे रखा है, आपको 5% एक्वा सॉल्यूशन दे रखा है यूरिया का। तो 5% एक्वा सॉल्यूशन का सीधा सा मतलब क्या है कि 5 gram of urea in 100 gram of solution. तो यहाँ से आपको क्या क्लियर हो गया कि डब्ल्यू बी मतलब मास ऑफ सॉल्यूट कितना है, बी मतलब सॉल्यूट, मास ऑफ सॉल्यूट कितना है 5 ग्राम्स, और डब्ल्यू ए कितना होगा बच्चों मेरे को ये तो बताओ, डब्ल्यू ए कितना होगा, 100 है टोटल, 5 ग्राम है सॉल्यूट, तो सॉल्वेंट कितना होगा 95 ग्राम्स होगा बच्चों। तो 95 ग्राम्स क्या हो जाएगा बच्चों आपका सॉल्वेंट। मॉलिक्यूलर मास भी कितना होगा बताओ, निकाल लो, मॉलिक्यूलर मास बी का कितना है 60 ग्राम, और क्या कहते हैं मॉलिक्यूलर मास ऑफ ए कितने का है, ए का कितना है, वाटर कितना है 18 ग्राम पर मोल। क्लियर है? अब देखो बच्चों ये आपको याद करना पड़ेगा, याद है तो अच्छी बात है, नहीं तो आपको यूरिया का फॉर्मूला याद करना पड़ेगा N H two C O N H two. But बच्चों टेंशन लेने की बात नहीं है, बोर्ड्स में आपको यूरिया का मॉलिक्यूलर मास क्वेश्चन पेपर के फ्रंट पेज पे पहले ही लिखा हुआ मिल जाएगा, ठीक है, जो भी आपको क्वेश्चंस में दे रखा होगा पहले ही मिल जाएगा, टेंशन मत लो। यहाँ तक बात क्लियर है? निकालना क्या है बच्चों आपको, आपको निकालना है P S, vapour pressure of solution. Clear है? तो निकाले फटाफट। तो आपको फॉर्मूला पता है, देखो यूरिया एक नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट होता है, तो यूरिया वाला जब नॉन वोलेटाइल है तो केस 2 लगेगा। केस 2 क्या कहता है बच्चों, याद करो, P naught A minus P S upon P naught A is equals to X B, और एक्स बी क्या होता है, N B upon N A होता तो N A plus N B है, बट मैं वापस बता रहा हूँ N A plus N B को आप एन ए ले लोगे क्योंकि एन बी बहुत छोटा होता है एन ए के टर्म्स में, मतलब एन ए के कंपैरिजन में, सॉरी। तो पी not a कितना है बच्चों 3.165, पी एस आपको निकालना है, पी not a कितना है 3.165। अब number of moles of solute कितना होगा, mass in gram 5 upon molar mass 60, same इसका क्या होगा, mass in gram, sorry sorry यहाँ पे एम ए आएगा, सॉरी बच्चों, मास इन ग्राम कितना होगा वाटर का 95 अपॉन मोलर मास कितना है 18, 18 को मैं ऊपर लिख लूं बच्चों। यहाँ तक बात क्लियर है पक्का? अब इसको बस आपको सॉल्व करना है, बाकी कुछ नहीं है। आप इनको सॉल्व करोगे, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो ये आपका आ जाएगा 3.165 minus P S is equals to, थोड़ी सी चीटिंग जरूरी है बच्चों, is equals to 0.04। तो पी एस कितना आ जाएगा 3.165 minus 0.04 which is equivalent to 3.115। Unit same होगी, मैंने बताया था आपको, अगर इसका किलो पास्कल में दे रखा है तो ये भी किलो पास्कल में होगा, तो किलो पास्कल। क्या ये क्वेश्चन बच्चों आपको क्लियर हुआ? बताओ फटाफट बच्चों, ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ क्या? चलिए फिर अगला क्वेश्चन करें, एक और, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं बच्चों, आसान रहेगा आप लोगों के लिए। चलो तो बच्चों अब अगला क्वेश्चन है, आज का हम लास्ट क्वेश्चन करेंगे, इस टॉपिक से रिलेटेड लास्ट क्वेश्चन करेंगे, relative lowering in vapour pressure से रिलेटेड। और लास्ट क्वेश्चन थोड़ा सा निराला है, बहुत बार बोर्ड में भी आ चुका है क्वेश्चन, और ये एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर 18 है बैक एक्सरसाइज का, ठीक है। बोर्ड में भी आ रखा है क्वेश्चन और ये एनसीईआरटी का भी क्वेश्चन है। क्वेश्चन बहुत आसान है बट थोड़ा सा निराला है, थोड़ा सा अलग है, बस इसको इसलिए यहाँ ध्यान से देखना है, ठीक है। अब बस आपको गिवन पार्ट थोड़ा तसल्ली से लिखना है, क्योंकि देखो मैं आपको बार बार बता रहा हूँ सॉल्यूशन चैप्टर में गिवन पार्ट ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है मार्क्स लाने में। क्यों? क्योंकि गिवन पार्ट के आपको मार्क्स भी मिलते हैं पहली बात, और सेकंड इंपॉर्टेंट बात, गिवन पार्ट जब आप लिखोगे तो आपका आंसर गलत होने की संभावनाएँ मिनिमम हो जाएँगी, ठीक है बच्चों। तो पहले आपको निकालना है calculate mass of non volatile solute. तो डब्ल्यू भी आपको यहीं खटाखट पता लग गया कि आपको निकालना है, डब्ल्यू भी आपको निकालना है, और इसका मॉलिक्यूलर मास दे रखा है 40 ग्राम पर मोल। तो आपको ये भी पता लग गया कि आपको एम बी क्या दे रखा है, 40 दे रखा है, क्लियर है। डब्ल्यू बी और एम बी मुझे पता लग रहा होगा, आपको समझ में आ गया क्या है, आपको पता लग रहा होगा कि क्या है। डब्ल्यू बी मतलब मास ऑफ सॉल्यूट, एम बी मतलब molecular mass of solute, B denote करता है बी को, क्लियर है। Which should be dissolve, मतलब जो सॉल्यूट है जिसको हमने डिसॉल्व किया किसमें, 114 ग्राम ऑफ ऑक्टेन, किसमें डिसॉल्व किया, 114 ग्राम ऑफ ऑक्टेन। तो क्लियर हो गया डब्ल्यू ए तो क्या हो गया आपके पास 114 ग्राम, और एम ए कितना हो गया ये निकाल लेते हैं अपन। ऑक्टेन कितना होता है बच्चों, ऑक्टेन होता है सी एट एच एटीन। ये कैसे पता लगा बताओ मेरे को, देखो आपको होता है C N H two N plus two alkane का होता है, याद करो tenth class, C N H two N plus two. Octane में एन क्या होगा, 8 होगा, तो सी एट एच एटीन क्या हो जाएगा क्या ये, क्या ये क्लियर है आपको? मीथेन, ब्यूटेन, पेंटेन का स्ट्रक्चर फॉर्मूला बनाना आता है तो ऑक्टेन का भी तो वैसे ही बनेगा, बस एन की वैल्यू 8 पुट करनी है, तो उसका मॉलिक्यूलर मास निकाल दो। देखो 12 multiply by 8 plus 18 multiply by 1, 12 eight जा 96 प्लस 18, 114 आ गया। अरे ये तो सेम ही आ गया, तो 114 ग्राम पर मोल। क्या मेरी बात क्लियर है आपको? अब सुनो ध्यान से मेरी बात, अपन ने वापस से क्वेश्चन को पढ़ते हैं। अब calculate mass of non volatile solute जो अपन ने मेंशन कर दिया है, जिसका मॉलिक्यूलर मास है 40 grams, which should be dissolved in, जिसको किसमें घोला जाए, 114 ग्राम ऑफ ऑक्टेन, ये हमने बता दिया है। To reduce its vapour pressure to 80%, to reduce its vapour pressure to 80%। अब समझने की कोशिश करो, या तो आपको ग्रामर पता है तो ग्रामर से समझ लो, साइंस पता है तो साइंस से समझ लो। अब ये किसका Vapour Pressure 80% रिड्यूस होगा, ऑक्टेन का, क्योंकि इट्स किसके पहले है, ऑक्टेन, इससे पहले ऑक्टेन था, तो ये इट्स किसको डिनोट कर रहा है, ऑक्टेन को। ये बोल रहा है कि ऑक्टेन में मैंने कितना, मैं क्या करूं, नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालूं कि उसका Vapour Pressure पहले जितना था अब वो 80% हो जाए, ठीक है। अब देखो दो वर्ड होते हैं अंग्रेजी में, एक होता है टू और एक होता है बाई।
अगर यहाँ लिखा है कि पहले यहाँ ये बात क्लियर हो गई, Vapour Pressure किसका रिड्यूस होगा, ऑक्टेन का। ऑक्टेन मतलब vapour pressure of pure solvent, clear है। तो अगर मान लो आपको लिखा रहता है कि 280% और एक लिखा है बाय 80%, पहले मैं आपको समझाता हूं हो क्या रहा है। अगर पी not ए आपके पास एक्स है, चलो मैं पहले आपको सिंपल समझाता हूं। मान लो शुरुआत में पहले ऑक्टेन का प्रेशर था कितना, 100 एटीएम का। मान लो ऑक्टेन कितना प्रेशर लगा रहा था, 100 एटीएम लगा रहा था। अब उसमें आपने नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डाला और आपने पढ़ रखा है जब भी आप नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट डालोगे तो लोवरिंग होगी Vapour Pressure में, तो जो सोल्यूशन का जो Vapour Pressure आएगा वो कितना 80% कम आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा। बात क्लियर है मैंने क्या किया? अब देखो समझने की कोशिश करो, क्वेश्चन में लिखा है to reduce its vapour pressure to 80%, to 80% मतलब कहां तक घटा के ले आएगा, 80% तक घटा के ले आएगा। और अगर बाय 80% मतलब कितना हो जाता, तब हो जाता 20, तब मतलब कितना घटा देता, 20 घटा देता, सॉरी 80 घटा देता। नहीं ये बात समझ में? अगर मैंने लिखा है कि मैंने आपके मार्क्स रिड्यूस किए टू ट्वेंटी परसेंट, मतलब आपके कितने रिड्यूस कर दिए मैंने, आपको 20% तक मैं आपके रिड्यूस करके ले आया। मतलब अगर आपके पहले 100% आ रही थी तो मैं कहां तक ले आया उसको, 20 तक ले आया। 2 का मतलब तो ये हुआ, और बाय का मतलब मैंने कितने रिड्यूस किए, बाय 20, तो मतलब कितने हो गए, 80। ये बात ध्यान रखना, यही क्वेश्चन में फंसते हैं आदमी। जब 280% लिखा है मतलब अब पहले अगर 100 था तो अब कितना हो गया, अब 80 हो गया, ठीक है। Vapour Pressure पहले 100 था तो अब 80 हो गया। तो पहले पी not A x था तो अब जो पी एस आएगा, जो अब मिक्सचर के बाद जो सोल्यूशन आएगा वो कितना हो गया, 80% कम हो गया। अब 80% का मतलब क्या होगा मेरे को बताओ, अगर x के आगे 1 लिखा है तो 80% मतलब कितना हो जाएगा, 80 अपॉन 100 इंटू एक्स, यही तो होता है परसेंटेज को अगर आप नंबर में कन्वर्ट करते हो तो। क्लियर है? तो ये कितना हो जाएगा बच्चों, याद रखो कितना हो जाएगा, 0.8x। क्या मेरी बात क्लियर है क्या? अगर आपको देखो, अगर लास्ट में आपको कुछ भी समझ में ना आए तो अगर ये 100 होगा तो ये कितना होगा, 80 होगा ना, बस यही बात है। अगर ये 100 होगा तो ये 80 होगा, तो अगर ये वन एक्स होगा तो ये कितना होगा, 0.8 एक्स ही तो होगा। ये बात क्लियर है? अगर आपको ये याद ना आए एग्जाम में, वैसे तो बहुत सिंपल है, अगर इसको एक्स मान लो तो वो पॉइंट एट एक्स हो जाएगा। आप इसको 100 अज्यूम कर लेना, बस ब्रैकेट में लिख लेना 100 अज्यूम, तो अगर ये 100 हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा। ये भी सही तरीका है, बट अगर आपको याद रहे तो इसको एक्स मानोगे तो ये कितना हो जाएगा, पॉइंट एट एक्स। क्या मेरी बात यहां तक क्लियर है? क्योंकि 80% रिडक्शन, 80% तक रिडक्शन हो रहा है, तो इस वजह से क्या होगा, अगर वो एक्स है तो point eight, point eight x हो जाएगा। क्लियर है? लगा दो बच्चों अपना formula, P naught A minus P S upon P naught A is equals to X B, और एक्स बी क्या होगा, N B upon N A. यहां तक क्लियर है? चलें आगे। तो पी not ए कितना है बच्चों, पी not ए अगर मैं एक्स मान लूं तो पी एस कितना हो गया, पॉइंट एट एक्स।
अब पी नॉट ए कितना है? एक्स है। और एन बी कितना होगा? एन बी मतलब number of moles of solute, तो मास इन ग्राम, मास इन ग्राम कितना है? डब्ल्यू बी पता नहीं, मोलर मास कितना है? 40, और एन ए कितना होगा? मास इन ग्राम कितना है? 14, मोलर मास कितना है? 14। ये तो कैंसिल हो गया, कितना हो गया बच्चों? ये तो 1 हो गया बच्चों, बहुत आसान, क्लियर। अब x minus zero point eight, देखो one x minus point eight x कितना हो जाएगा? पॉइंट टू एक्स हो जाएगा, और नीचे x है is equal to W B upon forty, x x cancel हो गया, ये इधर जाएगा तो कितना हो जाएगा? डब्ल्यू बी किसके बराबर हो जाएगा? Forty multiply by point two, तो डब्ल्यू बी कितना हो जाएगा बच्चों? 8 ग्राम्स। क्या मेरी बात क्लियर है आपको? डब्ल्यू बी कितना हो गया? 8 ग्राम्स हो गया। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट जो समझने की चीज थी वो थी बस ये, बाकी तो आपने प्रीवियस क्वेश्चन की तरह ही किया है, बस ये बात ध्यान रखना है कि ये कैसे हुआ। क्लियर है? तो बच्चों I hope आपको ये पर्टिकुलर टॉपिक समझ में आ गया होगा, इससे रिलेटेड Numericals भी आपको समझ में आ गए होंगे। अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो प्लीज़ आप व्हाट्सएप करें या कमेंट सेक्शन पे डाउट्स पूछे। आपको वीडियो कैसा लगा इसको आप अपने कमेंट सेक्शन में भी बता सकते हैं, और लाइक और शेयर करके भी आप हमारी हेल्प कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो अब तक फिर हम मिलते हैं कल, ठीक है, तब तक के लिए खुश रहें, बाय बाय।